अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो welcome to another video tutorial of my YouTube channel Medicology. तो अब तक की सीरीज़ में आज हमारा जो लेक्चर है, आज हमारा जो लेक्चर है उसमें हम डिस्कस करेंगे Phylum Annelida के बारे में। तो अब तक जितने भी लेक्चर्स दिए, जितने भी आपको वीडियो ट्यूटोरियल्स मिले, उन सबको आपने अच्छी तरह समझा होगा और आपको समझ में प्रॉपरली आ रहा होगा। सही है बच्चों, तो आज भी उसी तरह से एज यूजुअल हमने वीडियो लेक्चर्स को पढ़ना है। आपने क्या करना है, लेक्चर को स्टार्ट से एंड तक देखना है ताकि एक एक पॉइंट को आप अच्छी तरह से समझ सको। अब तक जितने फाइलम डिस्कस किए, आहिस्ता आहिस्ता हम कॉम्प्लेक्स फाइलम की तरफ जा रहे हैं, तो वीडियो के एक एक पॉइंट को नोट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे और कॉम्प्लेक्स फाइलम आएंगे तो उसको और ज़्यादा, उसमें और बहुत सी चीज़ें ऐसी होंगी जो समझने वाली होंगी, तो एंड तक देखना और उसको समझना ज़रूर, और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को आप नोट डाउन भी कर लेना। देखने के बाद आप मेरे Facebook page से टेस्ट अटैम्प्ट कर सकते हो इस फाइलम के बारे में, ताकि आपको आपका आउटकम पता चल सके कितनी बातें आपको समझ में आ गई और कितनी नहीं। वैसे तो स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स टेस्ट अटैम्प्ट करते हैं तो उनका बहुत अच्छा रिजल्ट रहता है, और ख़ास तौर पर वीडियो को देखने के बाद। तो और स्टूडेंट्स, अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी सब्सक्रिप्शन के बटन को दबा दो, ताकि हमने आगे भी बहुत सारी चीज़ें करनी है, जैसे कि Kingdom Animilia Series के बाद किंगडम प्लांटी को पढ़ना है, फिर उसके बाद जेनेटिक्स को पढ़ना है, ट्रांसपोर्टेशन को पढ़ना है, डिफरेंट टॉपिक्स को पढ़ना है। सही है, तो उनको समझना है अच्छी तरह से, तो आपको सारी वीडियो फ्रीक्वेंटली मिलते रहे। सब्सक्राइब कर दो चैनल और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, और फिर लाइव क्लासेस भी होंगी हमारी यहाँ पे, ताकि आप मुझसे क्वेश्चन कर सको और मैं आपको उसके आंसर्स दे सकूँ। तो उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स चाहिए ताकि आपका भी आपकी भी प्रॉब्लम सॉल्व हो सके, आपको जो कन्फ्यूजन है, जो प्रॉब्लम है, वो चीज़ें हम यहाँ डिस्कस कर सकें। तो विदाउट एनी डिले अब हम स्टार्ट करते हैं अपना फाइलम। तो Phylum Annelida, जिसको नॉर्मली Segmented worm कहते हैं। अब तक जितने भी वॉर्म्स हमने पढ़े, अभी हम वॉर्म वाले फाइलम्स पढ़ रहे थे, जिसमें हमने फाइलम प्लेटीहेलमिन्थस को पढ़ा, फाइलम नीमाटोडा पढ़ा, और आज तीसरा फाइलम है जो भी वॉर्म पर कंसिस्ट है। ये सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स वॉर्म होता है, जितने भी एनिमल्स हैं उन सब में, जितने भी वॉर्म्स हैं उनमें सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स वॉर्म होता है Phylum Annelida. Annelida का वर्ड एन्यूलस, जो कि एक लैटिन वर्ड है जिससे ड्राइव हुआ, जिसका मतलब है रिंग लाइक, क्योंकि ring like ring structure form हो जाती है, क्योंकि इसमें इसकी बॉडी जगह जगह पे सेगमेंटेड होती है, पूरी बॉडी सेगमेंटेड होती है, एक रिंग जैसी स्ट्रक्चर बन जाती है। सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म है, सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स वॉर्म ऑर्गेनिज्म है। फिफ्टीन थाउजेंड स्पीशीज़ इसमें शामिल है।
जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स से स्टार्ट करते हैं। तो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? सबसे पहले सेगमेंटेशन इसकी कैसी होती है? Body is metamerically segmented. Body जो होती है ना मेटामेरिकली सेगमेंटेड होती है, मतलब एक्सटर्नल सेगमेंट जो होते हैं इंटरनल सेगमेंट के साथ कोइंसाइड कर रहे होते हैं, सही है। एक्सटर्नल सेगमेंट जहाँ पे होती है इंटरनली भी सेगमेंट वहीं उसी जगह पर होती है, सही है। तो एक्सटर्नल सेगमेंट को हम मेटामर कहते हैं और एक्सटर्नल इंटरनल सेगमेंट को हम सेप्टा कहते हैं, सही है। तो बेसिकली ये जहाँ पर एक्सटर्नल सेगमेंट है, एक्सटर्नल कॉन्स्ट्रक्शन है, हमें कॉन्स्ट्रक्शन से पता लगता है, जहाँ पे कॉन्स्ट्रक्टेड स्ट्रक्चर है हमें पता लगता है कि यहाँ पर ये एक्सटर्नल सेगमेंट है, अंदर भी सेप्टा उसी जगह पर होता है। अब इसके इस सेगमेंट में, पूरे सेगमेंट में ऑर्गन की रिपीटेशन हो रही होती है या तो पेनिट्रेशन हो रही होती है। एक ही ऑर्गन होता है वो पूरे स्टार्ट से एंड तक गया होता है सेगमेंट्स को पेनिट्रेट करता हुआ, या तो वो ऑर्गन एक ही सेगमेंट में होता है लेकिन डिफरेंट सेगमेंट में रिपीटेशन हो रही होती है। वो पूरा ऑर्गन एक सेगमेंट में लेकिन दूसरे सेगमेंट्स में भी उसकी रिपीटेशन हो रही होती है, वैसा ही ऑर्गन प्रेजेंट होता है। तो जो रिपीटेशन वाले ऑर्गन है जो रिपीट हो रहे होते हैं वो हमारे पास एक्सक्रीटरी और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, और जो पेनिट्रेशन वाले ऑर्गन है उनमें हमारे पास गट है यानी डाइजेस्टिव ट्रैक होता है, माउथ से एनस तक पूरा पार्ट होता है और सेगमेंट को पेनिट्रेट करता हुआ जाता है, ब्लड वेजल है और नर्व कॉर्ड है, सही है। अच्छा, और इसकी स्ट्रक्चर को देखें अगर हम, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट्स होता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक, सीलोमेट, ये चीज़ें अब बताने की ज़रूरत नहीं। अच्छा, अभी तक हमने जितने भी फाइलम पढ़े वो सारे ए सीलोमेट थे और जो लास्ट वाला फाइलम पढ़ा वो सूडो सीलोमेट था। यहाँ से ट्रू सीलोम स्ट्रक्चर्स होते हैं, अराइज होते हैं। तो ये सीलोमेट्स होते हैं। सीलोमेट्स में की दो क्लासेस हमने पढ़ी थी फर्स्ट वीडियो में, जिसमें जनरल बातें की थी हमने, जिस पे बताया था कि सीलोमेट्स दो हिस्सों में डिवाइडेड है, प्रोटोस्टोम और ड्यूटेरोस्टोम। तो ये प्रोटोस्टोम की क्लास में से अगर आपको ये वर्ड समझ में नहीं आ रहा तो मेरी फर्स्ट वीडियो पे जाओ, kingdom introduction to kingdom Animalia, जिसका लिंक मैंने आई बटन में लगाया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, तो वहाँ से आपको फर्स्ट वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से आप इसको देख सकते हो। अच्छा, बायलैटरल सिमेट्रिकल होते हैं, इसकी सिमेट्री कैसी होती है? बायलैटरल होती है, दो लेटरल हाफ्स में डिवाइड हो सकते हैं ये। हैबिटेट इसकी क्या होती है? मैरीन होते हैं जैसे कि नेरीस इसकी एग्जांपल है। फ्रेश वाटर भी होते हैं जैसे कि स्टाइलेरिया, और डैम्प सॉइल में भी प्रेजेंट होते हैं, मॉइस्ट सॉइल में प्रेजेंट होते हैं। टेरेस्ट्रियल भी होते हैं जो कि वेट जो कि ड्राई प्लेसेस में भी होते हैं, जैसे कि Earth worm है हमारे पास, डैम्प सॉइल में प्रेजेंट होता है। न्यूट्रिशन कैसी होती है? फ्री लिविंग भी होते हैं, किसी ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड नहीं करते। फिल्टर फीडर्स होते हैं, यानी दूसरे ऑर्गेनिज्म के फीसेस के ऊपर डिपेंड कर रहे होते हैं, दूस, उसकी फिल्ट्रेट मटेरियल को Food as a food intake कर रहे होते हैं। सेप्रोट्रोफिक होते हैं, यानी डेड ऑर्गेनिज्म से अपनी ग़िज़ा हासिल करते हैं, जैसे earth worm, earth worm dead organism से ग़िज़ा हासिल करता है। एक्टोपैरासाइट्स होते हैं, जैसे लीच है, बॉडी के बाहर रहते हैं लेकिन ऑर्गेनिज्म के पैरासाइट होते हैं क्योंकि ब्लड सक कर रहे होते हैं बस। अच्छा, एवोल्यूशन क्या होती है? एवोल्यूशनरी एस्पेक्ट से अगर हम इसको देखें तो ये कंसीडर किया जाता है कि जितने एनालिड्स हैं वो सब फ्लैट फॉर्म से अराइज हुए हैं, फ्लैट फॉर्म लाइक स्पीशीज़ से अराइज हुए हैं जो कि सी में होते हैं, जो यानी marine flat form like species से अराइज हुए हैं। तो इससे जो अराइज हुए हैं वो क्लास है पॉलीकीट्स, और पॉलीकीट्स से फिर ओलिगोकीट्स अराइज हुए हैं, ओलिगोकीट्स से फिर लीच्स अराइज हुए हैं। तो ये ऑल्टरनेटिव एवोल्यूशनरी एवोल्यूशनरी पॉइंट्स है यहाँ पे। अच्छा, अब ये तो बात कर ली हमने इसकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। अब थोड़े स्पेसिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं। हम पढ़ पढ़ते हैं कि इसका बॉडी प्लान क्या होता है। बॉडी प्लान क्योंकि बहुत स्पेशलाइज और बॉडी प्लान होता है, स्पेशलाइज स्ट्रक्चर होती है बॉडी की, आ, इसमें बिल्कुल प्रॉपर ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम होते हैं। सही है, अब तक जितने फाइलम पढ़े उनमें आ, या तो ऑर्गन था ही नहीं, या टिश्यू भी नहीं था, या टिश्यू था तो ऑर्गन नहीं था, ऑर्गन था तो वो बिल्कुल सिंपलेस्ट काइंड का था। यहाँ पे ऑर्गन होते हैं आ, लेकिन बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं होते, लेकिन बहुत सिंपलेस्ट भी नहीं होते, बिल्कुल वेल डेवलप्ड ऑर्गन सिस्टम यहाँ पर होते हैं। तो अब हम एक एक ऑर्गन सिस्टम को इसके पढ़ते हैं। सबसे पहले हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है? लॉन्ग ट्यूब होता है, एलिमेंट्री कैनाल होता है। हमें पता है प्रोटोस्टोम है तो पहले माउथ डेवलप होता है, फिर एनस डेवलप होता है। लॉन्ग ट्यूब एलिमेंट्री कैनाल होता है, पेनिट्रेटेड थ्रू द सेप्टा, यानी एक एंड से लेकर दूसरे एंड तक पूरा पेनिट्रेट, सिंगल ट्यूब होती है, स्ट्रेट ट्यूब होती है। एक एंड पर माउथ होता है और दूसरे एंड पर एनस होता है। सही है। माउथ के अराउंड एक लोब लोब्यूलर स्ट्रक्चर होती है, यानी लिप्स लाइक स्ट्रक्चर होती है, जिसको हम कहते हैं प्रोस्टोमियम। सही है। अच्छा, तो इस तरह का स्ट्रक्चर, इस तरह की स्ट्रक्चर होती है, इस तरह का डाइजेस्ट, इस तरह की इसकी डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, एलिमेंट्री कैनाल होता है। ऑब्वियसली माउथ से फूड इनटेक करेगा, एनस से फूड एक्सक्रीट आउट कर देगा। एक्सक्रीटरी सिस्टम पे आते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम इसका नेफ्रीडिया होता है। नेफ्रीडिया एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में आप होम्योस्टेसिस पे बहुत ज़्यादा डिटेल में, बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन उसकी डिटेल पढ़ सकते हो, कैसे एक्सक्रीशन हो रही होती है, क्या होता है नेफ्रीडियोपोर क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। लेकिन नेफ्रीडिया कहते हैं इसके एक्सक्रीटरी ऑर्गन को, और रिपीटेड होते हैं, हर सेगमेंट में रिपीट हो रहे होते हैं। सिलिएटेड ऑर्गन होते हैं ताकि वो सीलिया के ज़रिए से वो एक्सक्रीटरी सब्सटेंस को, एक्सक्रीटरी फ्लूइड को सक कर सकें और बॉडी से नेफ्रीडियोपोर से बाहर निकाल सकें। और हर सेगमेंट में होते हैं ये, ईच सेगमेंट में रिपीटेशन हो रही होती है क्योंकि रिपीटेड ऑर्गन है। सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है? क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम है। ये फर्स्ट ऑर्गन है, सॉरी फर्स्ट ऑर्गेनिज्म है जिसमें close type circulatory system evolve हुआ। सही, क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, यानी क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब है ब्लड ब्लड वेजल के अंदर फ्लो होता है। सही, आ, Definite number of blood vessels होते हैं, बहुत सारे ब्लड वेजल्स होते हैं और मैनी पल्सेटाइल हार्ट, बहुत सारे हार्ट भी यानी पंपिंग ऑर्गन्स होते हैं, मस्कुलर पंपिंग ऑर्गन्स होते हैं छोटे छोटे, जो जगह पे बहुत सारे होते हैं ताकि वो ब्लड फ्लो को कंटिन्यू रख सकें। ये भी पेनिट्रेटेड होता है एक एंड से दूसरी एंड तक, हर जगह पे मौजूद होता है। ब्लड इसका रेड कलर का होता है जिसमें हेमो ब्लड जिसमें हीमोग्लोबिन डिसॉल्व्ड होता है, सही है। अच्छा, ये तो बात कर ली हमने सर्कुलेटरी सिस्टम की। रेस्पिरेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम इस पर कोई नहीं होता। रेस्पिरेशन इसमें होती है सिंपल डिफ्यूजन के ज़रिए। जिस सरफेस में होता है उस सरफेस का जो ऑक्सीजन होता है वो ये अपनी स्किन के ज़रिए से, अपनी थिक कवरिंग के ज़रिए से एब्जॉर्ब कर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड वहीं पे एक्सेल कर देता है, सही है। तो सर्कुलेशन नहीं होती। और जो इसमें ब्लड होता है वो न्यूट्रिशन सप्लाई करता है और उसके साथ साथ पूरी बॉडी में और ऑक्सीजन को इंटरनल सरफेस पे सर्कुलेट करता है, सही है। अच्छा, अब इसके अलावा लोकोमोशन, लोकोमोशन ऑब्वियसली सपोर्ट भी चाहिए लोकोमोशन के लिए और कोई लोकोमोटरी ऑर्गन भी होना चाहिए। तो सपोर्ट के लिए आ, इसके अंदर ट्रू स्केलेटन तो नहीं, लेकिन हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन मौजूद होता है जो कि बनता है सिलोमिक फ्लूइड से, क्योंकि ये ट्रिप्लोब्लास्टिक है, मीजोडर्म की स्प्लिटिंग से सिलोम प्रेजेंट होता है, उसके अंदर जो फ्लूइड होता है उस फ्लूइड वो फ्लूइड क्या करता है, इसकी बॉडी को सपोर्ट करता है। फ्लूइड बॉडी में ही रहता है, तो हाइड्रोस्टैटिक यानी बॉडी के अंदर ही फ्लूइड मौजूद है, बॉडी में सर्कुलेट कर रहा होता है, सही है, और उसको सपोर्ट, उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, तो ये कहलाता है हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन, सही है। वाटर की स्टिल मौजूदगी की वजह से जो स्केलेटन, जो सपोर्ट बनता है, हम उसको हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन कहते हैं। अच्छा, बॉडी वॉल जो होता है इसका, इसकी बॉडी वॉल मस, मस्कुलर होती है। कौन कौन से मसल होते हैं? सर्कुलर मसल्स होते हैं, यानी सर्कुलर डायमेंशन होता है उसका, यानी रेडियली प्रेजेंट होते हैं लाइक दिस, इस तरह से वो सर्कुलरली प्रेजेंट होते हैं, सही है। लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होते हैं जो कि लॉन्गिट्यूडनली प्रेजेंट होते हैं, यानी like in this way present होते हैं यहाँ पर। अच्छा, खैर सर्कुलेटरी और लॉन्गिट्यूडनली इसकी डायग्राम आपको सपोर्ट एंड मूवमेंट वाले चैप्टर में मिल जाएगी। तो खैर अभी जस्ट हमने इसको यहाँ पर ये देखा कि होता है क्या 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 है। अच्छा, लोकोमोटरी ऑर्गन जो होते हैं इसके वो काइटिनस होते हैं, जिसमें जिसको हम कीटा या सीटा कह रहे होते हैं। तो बेसिकली ये एक्सटर्नल प्रोजेक्शंस होते हैं जो कि लोकोमोशन में हेल्प कर रहे होते हैं। या तो embedded in sac, sac like material होता है जिसके अंदर ये एम्बेडेड कर रहे होते हैं इन दिस वे, सही, जैसे Earth worm में टीनी सैक होते हैं जिसके अंदर ये आ, जो सीटा है ये अटैच होता है, सही है। और वो जो पॉलीकीट्स होते हैं जैसे नेरीज वगैरह, उनमें एक लोब दोनों लेटरल साइड पे एक लोब्यूलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको हम पैरापोडिया कह रहे होते हैं। उसके साथ ये सीटा जो है बंच की फॉर्म में अटैच होता है, सही है। अच्छा, सीटे की क्वांटिटी के ऊपर भी वेरिएशन है, उसकी क्वांटिटी, उसकी वेरिएबल क्वांटिटीज़ है।
हाँ, उसके बिहाफ पे इसकी क्लासिफिकेशन की गई है जो हम अभी आगे पढ़ने वाले हैं। रिप्रोडक्शन कैसे होते हैं? हर्माफ्रोडाइट ऑर्गेनिज्म है, यानी आ, एक ही बॉडी के अंदर मेल जेनाइटल भी होते हैं, एक ही बॉडी के अंदर फीमेल जेनाइटल भी होती है। तो अब होता ये है कि इसमें एक्स्ट्रा फर्टिलाइजेशन, सेल्फ फर्टिलाइजेशन भी हो सकती है, यानी एक ही बॉडी का मेल गैमेट निकल के फीमेल उसी बॉडी के फीमेल गैमेट के साथ फर्टिलाइज हो जाए, या क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी हो सकती है इसमें, सही है। और सेक्सेस सेपरेट भी होते हैं, अगर सेपरेट सेक्सेस हैं तो फर्टिलाइजेशन कैसे होती है? एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। फर्टिलाइजेशन के बाद यानी स्पर्म और एग जब फ्यूज़ करते हैं तो ये प्रोसेस फर्टिलाइजेशन कहलाता है। उसके बाद जो सेल बनता है हम उसको जाइगोट कहते हैं। फिर वो जाइगोट से लार्वा फॉर्म होता है, उस लार्वा को हम कहते हैं ट्रोकोफोर लार्वा। ये याद रखना है, इसके लार्वा को क्या कह रहे हैं? ट्रोकोफोर लार्वा कह रहे हैं, ठीक है बच्चों। आ, तो यहाँ तक हमने बात कर ली इसके, इसकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ लिया, इसके बॉडी प्लान को पढ़ लिया। अब हम बढ़ते हैं इसकी क्लासिफिकेशन की तरफ। अच्छा स्टूडेंट्स, अब हम बढ़ते हैं क्लासिफिकेशन की तरफ। आ, सबसे पहले क्लासिफिकेशन की बेसिस क्या है? इसकी क्लासिफिकेशन की बेसिस है नंबर ऑफ सीटा, या तो वो उसके नंबर कितने हैं, कितनी ज़्यादा तादाद बंडल्स में है, कुछ तादाद में है, या तो है ही नहीं, सही है। तो यहाँ पे सबसे पहली जो क्लास है वो है पॉलीकीट्स या पॉलीकीटा। इसका मतलब है मैनी कीट है, यानी मैनी सीट है, यानी इसमें आ, ये फर्स्ट क्लास है और इसको कंसीडर किया जाता है ये मोस्ट एंशंट क्लास है Phylum Annelida की, जिसको जो फ्लैट फॉर्म में से अराइज हुए हैं। सबसे पहले जल्दी से इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ते हैं। हैबिटेट क्या होती है? मोस्टली मैरीन होते हैं, एक्टिव स्विमर्स होते हैं, आ, क्योंकि इनमें आ, इनका लोकोमोटरी सिस्टम थोड़ा अच्छा होता है, दैट्स वाई ये एक्टिव स्विमिंग के लिए आ, जिसे यूज़ कर रहे होते हैं। न्यूट्रिशन कैसी होती है? फ्री लिविंग होते हैं या फिल्टर फीडर होते हैं, सही है। फ्री लिविंग किसी ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड नहीं करते हैं, और या फिल्टर फीडर्स होते हैं जैसे फीसेस के ऊपर गुजारा कर रहे होते हैं दूसरे ऑर्गेनिज्म के। लोकोमोशन कैसी होती है? फ्लैशी लोब्स इनमें प्रेजेंट होते हैं, इनके लेटरल साइड पे फ्लैशी लोब्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम कहते हैं पैरापोडिया। इनके लेटरल साइड पे फ्लैशी लोब्स प्रेजेंट हैं जिनको हम कह रहे हैं पैरापोडिया, सही है। और उन दोनों ही पैरापोडिया, मतलब दोनों पैरापोडिया में आ, बंडल ऑफ ब्लिस्टर्स प्रेजेंट होते हैं जिनको हम कहते हैं सीटे, यानी जो कि काइटीन के बने होते हैं, लाइक दिस। ये पैरापोडिया है, ये जो दिखाया है, और इस पैरापोडिया में बंडल ऑफ क्या अटैच है, सीटे अटैच है, जिससे ये मूवमेंट कर रहे होते हैं, क्योंकि मैरीन लाइफ में रहते हैं, मैरीन लाइफ होती है इनकी, स्विमिंग की ज़रूरत होती है, तो उसकी एक्टिविटी के लिए इसका लोकोमोटरी सिस्टम उसी के अकॉर्डिंगली होता है। रिप्रोडक्शन कैसी होती है? सेब इनके जो सेक्स है वो सेपरेट होते हैं, मेल बॉडी अलग है, फीमेल बॉडी अलग होती है। डेवलपमेंट होती है ट्रोकोफोर लार्वा की मदद से, सही है।
फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होती है और ट्रोकोफोर लार्वा की मदद से इनमें डेवलपमेंट होती है, यानी फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट बनेगा, फिर जाइगोट से ट्रोकोफोर लार्वा फॉर्म हो जाएगा और फिर उससे ऑर्गेनिज्म डेवलप करेगा। सही है। एग्जाम्पल इसकी क्या है? सेबेला इसकी एग्जाम्पल है जिसको पीकॉक वॉर्म कहते हैं। नेरीस इसकी एग्जाम्पल है जिसकी डायग्राम यहाँ पे दिखाई है। देखो इस तरह से नेरीज मौजूद होता है, एक तरफ माउथ है, दूसरी तरफ एनस है। माउथ पे जो लोब्स स्ट्रक्चर होते हैं, लोब्यूलर स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम प्रोस्टोमियम कह रहे होते हैं, टेंटिकल्स प्रेजेंट है, आइस प्रेजेंट है और उसकी पूरी ये जो सेगमेंटेशन प्रेजेंट है, सेगमेंटेशन के साथ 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 में पैरापोडिया और इसके सीटे अटैच हैं। सही है। अच्छा, नेरीज की स्ट्रक्चर है ये। उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, आ, जो दूसरी क्लास है वो है ओलिगोकीटा, जो कि पॉलीकीटा में से अराइज हुआ है, जिसका मतलब है फ्यू सीटा, नंबर ऑफ सीटें यहाँ पे डिक्रीज़ हो रहे हैं, आ, कुछ तादाद रह जाती है और इसमें पैरापोडिया भी नहीं होता। कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हैं, हैबिटेट क्या है, टेरेस्ट्रियल होते हैं या बोरोइंग है होते हैं, मड में यानी सॉइल में रहते हैं, गड्ढे बनाकर आ, अंदर रहते हैं, आ, सुरंग बना के उसमें रहते हैं वो। न्यूट्रिशन कैसी होती है, फ्री लिविंग होते हैं या तो डेड ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर गुजारा कर रहे होते हैं। लोकोमोशन विदाउट पैरापोडिया है, कुछ सीटें प्रेजेंट होते हैं, सीटें एम्बेडेड होते हैं सैक इनमें, इनकी बॉडी की बैक साइड पर जहाँ पर ये सॉइल से अटैच होते हैं वहाँ पर आ, कुछ स्मॉल सैक्स प्रेजेंट होते हैं जो कि वैसे अपेरेंटली विजिबल नहीं होते, वहाँ से सीटें अटैच होते हैं। रिप्रोडक्शन कैसे होती है, ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं सारे के सारे, यानी मेल और फीमेल दोनों एक ही, दोनों और दोनों गोनड्स एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। इसकी एग्जांपल क्या है, फेरिटमा यानी Earth worm कॉमन एग्जांपल है इसकी। Earth worm की स्ट्रक्चर है, माउथ होता है, प्रोस्टोमियम है, सही है, और सीटे प्रेजेंट होता है। यहाँ पे सीटे जो है लेटरल साइड में नहीं बल्कि मीडियल साइड पे प्रेजेंट होता है और रिंग फॉर्म में प्रेजेंट होता है, लाइक दिस, यूँ रिंग फॉर्म में रिंग बनी हुई होती है, सर्कुलर वे में, मतलब यूँ प्रेजेंट होता है पूरे। अच्छा, मेल जेनाइटल और फीमेल, फीमेल जेनाइटल जो होता है वो ऊपर होता है और मेल जेनाइटल, इसका डाइसेक्शन भी किया होगा आपने। अच्छा, अब उसके बाद at the end anus present होता है जहाँ से माउथ से डाइजेस्टिव पार्ट यानी फूड इनटेक करेगा और फिर फाइनली अनडाइजेस्टेड पार्ट एनस से इजेस्ट आउट कर देगा। चाहिए तो हमने बात कर ली ओलिगोकीटे की। आगे बात करते हैं क्लास हिरुडीनिया, जिसमें ना सीटे होते हैं ना पैरापोडिया होता है। सही है। हैबिटेट इसकी क्या होती है, अच्छा इसको कॉमनली लीचेस कहते हैं। हैबिटेट इसकी क्या है, फ्रेश वाटर है। न्यूट्रिशन कैसी होती है, फ्री लिविंग भी होते हैं, प्रीडेटर्स भी होते हैं यानी शिकार करके भी खाते हैं, एक्टोपैरासाइट भी होते हैं, एक्टोपैरासाइट वर्टिब्रेट्स के भी होते हैं, इनवर्टिब्रेट्स के भी होते हैं। लोकोमोशन कैसे होती है, आ, अब इनमें लोकोमोटरी ऑर्गन पैरापोडिया और सीटे तो प्रेजेंट है नहीं, एबसेंट होते हैं, तो इनमें लोकोमोशन सकर्स की मदद से होती है। सकर्स की मदद से ये अपनी बॉडी को पुल करते हैं, आगे की तरफ लेके जाते हैं, सॉरी पुश करते हैं।
रिप्रोडक्शन ये भी हर्माफ्रोडाइट होते हैं, सही है। सिर्फ सेपरेट सेक्स यहाँ पे पॉलीकीट्स पे प्रेजेंट होती है। एग्जाम्पल क्या है, हिरुडिन हिरुडिनेरिया इसकी एग्जाम्पल है, जिसको हम कॉमनली इंडियन लीच कहते हैं। ये इसकी एग्जाम्पल है। बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन तक सेगमेंट्स होते हैं। एक डोर्सल व्यू है, एक वेंट्रल व्यू दिखाया गया है। पोस्टीरियर साइड पे सकर्स पे, एंटीरियर साइड पे सकर प्रेजेंट होते हैं, सही है। माउथ प्रेजेंट होता है, प्रोस्टोमियम प्रेजेंट होता है। मेल जेनाइटल ऊपर होता है, फीमेल जेनाइटल नीचे के, के सेगमेंट्स में होता है। इसी तरह से हर सेगमेंट पे नेफ्रीडियोपोर भी मौजूद होता है। First nephridiopore, second nephridiopore, seventeenth nephridiopore, इसी तरह से डिफरेंट सेगमेंट्स में रिपीटेड नेफ्रीडियोफोर भी प्रेजेंट हो रहा होता है। सही है बच्चों, तो ये हमने इसकी क्लासिफिकेशन डील कर ली। अब कुछ और टॉप जैसे कि सेगमेंटेशन का फ़ायदा क्या होता है पूरे वॉर्म को। सबसे पहले फ़ायदा ये होता है कि सेगमेंट्स की वजह से इनकी लोकोमोशन, बॉडी की मूवमेंट आसान होती है और आसानी के साथ मूव कर जाते हैं सेगमेंट की वजह से। ऑर्गन की रिपीटेशन हो रही होती है तो एक्सक्रीशन, जो रिपीटेड ऑर्गन है वो अपना फंक्शन वेल परफॉर्म कर रहे होते हैं। और इसके अलावा इनके अंदर की जो बॉडी कैविटी होती है जिसमें इतनी गुंजाइश जहाँ पे एग सेल्स जो होते हैं उनकी डेवलपमेंट पॉसिबल होती है। यही सारी इनके अंदर एडवांटेजेस होते हैं जो कि ये सेगमेंट्स के ज़रिए से होते हैं। अच्छा, अब इसके अलावा जो है इसकी इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस क्या है, ये फार्मर फ्रेंड्स होते हैं क्योंकि ये नाइट्रोजनस वेस्ट ऐड कर देते हैं, बहुत सारे सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज़ कर देते हैं जितने भी, जैसे कि ख़ास तौर पे ओलिगोकीट्स जो होते हैं, Earth worm जो होता है वो सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ा देते हैं, सही है, क्योंकि वो डिकम्पोज भी कर रहे होते हैं, डेड ऑर्गेनिज्म को ले रहे हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट ऐड कर रहे होते हैं, जो कि प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा ग्रोइंग पैराडाइज होता है, वो आसानी के साथ वहाँ पे ग्रो कर जाते हैं। अच्छा, तो ये चीज़ें हो गई। आ, इसके अलावा कुछ लाइक कुछ लीच्स होते हैं जिनको आ, बहुत सारे बहुत सारी जगहों पे in previous time blood sucking के लिए यूज़ किया जाता था, ताकि ब्लड में जाके बॉडी में जो इम्प्योर ब्लड है जिसमें वेस्ट मटेरियल शामिल होता है, वो सारी चीज़ें जो इम्प्योर ब्लड है उसको एक्सट्रैक्ट आउट किया जाए। आजकल यही मेथड जिसको कहा जाए कहा जाता है कपिंग मेथड, जिससे हम बॉडी के ब्लड को एक्सपेल आउट कर देते हैं, जो कि यूँ समझ लो इम्प्योर ब्लड होता है जिसमें वेस्ट मटेरियल की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, उसको एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। यही काम पहले लीचेस के ज़रिए से भी किया जाता था, क्योंकि इनमें सकर प्रेजेंट है जिससे वो आसानी से ब्लड को सक कर देता है। सही है स्टूडेंट्स, तो ये बातें हमने की जिसमें क्या कहते हैं हमने पढ़ा आज एनिलिडा की जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, बॉडी प्लान कैसा होता है उसका, क्या क्या उसके नंबर ऑफ स्पीशीज़, सारी जनरल बातें की, और फिर उसके बाद हमने क्लासिफिकेशन पढ़ ली। सही है स्टूडेंट्स, तो आज के लेक्चर को हम यहीं पर एंड करते हैं। I do hope आज का लेक्चर आपको प्रॉपरली समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करो और कमेंट में अपने रिव्यूज़ ज़रूर दो कि आपको वीडियो किस तरह की लगी। और अगर आप कोई सजेशन देना चाहते हो तो मोस्ट वेलकम. और अगर आप चाहते हो कि मैं कोई टॉपिक आपको वीडियो लेक्चर के ज़रिए समझाऊं तो वो भी आप कमेंट में बता सकते हो। तो लेक्चर आपने ले लिया, अब आपने हमारे Facebook page से जाकर टेस्ट अटैम्प्ट करना है। तो अब इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। आ, मैं आपका टीचर डॉक्टर मोहम्मद हबीब अमीन। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।